42 जन जातियों को आदेवासी में सामिल करने के लिए वहां के स्थानी विदायक के नित्वत में दिल्ली में एक प्रदर्शन किया गया दिल्ली में जनजातियों के द्वारा कहा गया कि कुल 42 जनजातियों 36 गड़ में जातियों को गलत नाम से लिखा जा रहा है राज पत्र में जो नाम है हमारा उस प्रकार से नहीं लिखा जा रहा है जिसके करण प्रमान पत्र नहीं बन पा रहा है जिसके करण हमें अपने अधिकारों से वंचित रखा जा रहा है जबकि 36 गड़ सरकार कहे चुकिए कि हमें आदेवासी माना जाए कि इन सरकार को प्रस्ता भेजा गया था मगर कि इन सरकार ने अभी तक कोई कारवाई नहीं किये हमारी मांग है कि सभी जन जातियों को अधिवासी माना जाए और इसी को लेकर उनके द्वारा विरोध पदर्शन दिल्ली में किया गया। जो पहले मध्य परदेश था चत्ती अलग नहीं हुआ तो हमारा जाते को परक्तम रही थी। जैसे ही चत्ती अलग हुआ दोजार में उसके बास तक मात्री खूटी कोई हम अन्य नहीं है। किसी का आग मात्रा, किसी का आउंक मात्रा से पटवारी ने गलात लिखिया, गुरूजी ने गलात लिखिया। तो आधिवासी समाज, ऐसे आधिवासी समाज ने अवदन दिया, उसमें चानविन समिती बैठी और वहां से चत्ती गर से आयोग ने वहां से भेज दिया दिल्नी के लिए। और हम आप माध्यम के मुदी जी से और अर्जुर मुदी जी से ही कहेंगे, कि भई आधिवासी समाज को जाती पर मात्रों जारी कर दिजिए, जो चानविन समिती ने सही पाया, यह कहां के निया है, एक तरब आप कहते हैं कि हम समता मुलक समाज बनाएंगे, 24 साल हो गया इ जाती पुमाद पद्रों प्रॉड रहा है, वह भी उनका भी दरिक्षा है, कि मैं सी तरब मेरे बेटा को, मैं अपने बेटे को तसिल्दार बनाएंगे, तख कुझ बात है, कि आज जाती पर मात्रों पदरने पर रहे है, इसलिए हम कहना चाहते हैं, कि आप जो है, जो क्ष पूरा यहां पर भेज़ दिया है उसको इस सित्कालिम 17 में आप उसको पास करें और एक आदिवासी समाज के जाती पर पत्र दे करके आदिवासी समाज के साथ लियाय करें एसा आपको क्यों आपकी वहां आँगे पूरी नी हुई जापको दिवली पर दिजिन करने हाना अपको देखिए आदिवासी समाज बहुत दोले भाले समाज है। चंगल में रहते हैं आपने धाते कमाते हैं किसी से लेना किसी से देना लेकिन मजबुरन आज बाबा सब जिकाएं जो सिंविधायन केन्सार का। चरुत पड़ता है लेकिन एक बताईए कि आज हमें एक तकलिब होना है आज आप से माध्यम सो लेता को देख रहे होगे आप इस चैनल में तो अपने आपको आखे कि एक कहां करनिया है कि कौन सा भारत पर होना चाहते हैं वह आप कि एक तरब चोतर साल में एक जाती कुमर्ण पतनी कुम पर है और हमारे बाबा लोग आदिवासी थे मेरा पिता जी हमारे लोग आदिवासी थे यहां तक कि आपको कही ऐसा मिलेगा आपको यहां पर आए हुए एक भाई आदिवासी है और दूसरा भाई आदिवासी नहीं है और उसके ब कि वही समाज है जिस समाज में बिश्रमुंड़ा हुआ वही समाज है जहां से दुरगावति topuli यह समाज है जहां सरण वर्मी का सी नव्शुनर यहां अशान हो विश्रा मतर में आधिवाशी समाज एक हो जाए अब पूरा भारत में एक खने करें जो इतिहास में आपका जो है सप्ता दुखाने का एक इतिहास रजदे किसमें अधिवासी समाजों का यह अधिवासी समाज कभी अंदुलन नहीं करता अपने मस तरहता है अधिकाल से वन्चित रखोगे तो इसनने को इसमाज है जो जनगल के अंदर जानवारों से लड़ने वाला समाज है इसको आप दरा नहीं सकते अगर इनका मान अगर पुरा नहीं होता तो इनलों मजबूर होकर के रोल रोकेंगे चक्का जाम करेंगे मंत्री मिनिश्टरों को घर के खिराव करेंगे ए आदिवासी समाज हम तो गरीब आदमी हैं दिल से जीने वाले हैं कहीं इसको छड़ोगे तो कहीं आपको लेना के जिरने पर जाए इसलिए जो भी अगर आप मान नहीं पुरा कर दें अंदुरान करेंगे जन धन कहानी का अगर कोई छटी पोस्ता है इसका संपूल जवबदारी दिल्ली के सरकार, मोधी के सरकार, अरजून मुंडा जी होंगे यह दिल्ली के सरकार जातियों को गलत तरीके से गलत नाम से लिखा गया है, मातरात्मक तूटी करते हैं इसे, सब दुभी विद काते हैं, उस प्रकार के तूटी के कारण राज पत्र में जिस प्रकार का हमारा जो नाम है, जाती का, उस नाम के अलावा, अलग प्रकार से लिखे जाने के जारण हमारी जाती प्रमार पत्र नहीं बनाया जा रहा है, हमें मुल अधिकार से मंजित किया जा रहा है, जिसके लिए हम पिछले 20 साल से अपने मुल अधिकार, सवधानिक अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं, कि हमें जो आदिवासी जाती है, अधिसुचीत है, भारत के राज़ पत्र में, हम वही आदिवासी है, लेकिन भू अभी जैखों में गलत दर्ज होने के कारण, गलत नाम मातरात्मत कुर्टी होने के कारण, हमें आदिवासी नहीं माना जा रहा है, जिसकी लड़ाई हम लड़ते हुए, दिल्ली प्रभाई हो रहा है, वे आदिवासी ही है, जट्की लड़की सासन ने, अनुसुची जंजाती आयो, टियार आई, अनुसंदाहां के अंदर, और वहां की जो सरकार है, उसने सहमती देते हुए, प्रस्ताव भारत सरकार को दे जाता है, अगर सरकार आपकी मांगे पूरी न चालीस हजार की संक्षन सिर्फ एक जाती में, चत्तीजगड के एनेस तीरफान सराई पाली में, राज्योस्ताव का बहिश्कार करते हुए, रेल रोड ब्रेक किया हुआ था, और छाए गंट अब रोड ब्रेक किये, उस दिन हमारे महा महीम राष्ट पती जी, पोईद महो अब भावना हमारे प्रती जागरित हुआ, और उन्होंने 22 जन जातियों को जो मातरात्मा कुटी थी, उसे सही माना, और जही मानते हुए वहां की केबिनेट से प्रस्ताव पालिक करते हुए, जिस प्रकार से भारत के राजपत्र में अखन कीद है नाम, उसको मातरात्मा क पूटियों को सब्द विवेदों को सही मांगते हुए उसे 36 गड़ में विवस्ता दिया हुआ है हम आभी आज भी आदिवासी का पने अधिकार प्राप्त कर रहे हैं लेकिन ए आइस्थाई है हमारा जो ट्यार आई और जंजाती आयोक से प्रस्ताव